हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि आप HDFC bank के Rupay UPI card को Google Pay app पर कैसे link कर सकते हैं। Rupay UPI card को link करने से फ़ायदा यह होता है कि आप पेमेंट डायरेक्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें चलना है Google Pay app पर। अब हम Google Pay app पर आ चुके हैं। Guys, right hand side top पर जहां पर आपके नाम का फर्स्ट लेटर शो कर रहा है, आपको उस पर क्लिक करना है। तो मैं इस पर क्लिक करती हूँ जहाँ पे मेरे नाम का फर्स्ट लेटर शो कर रहा है। अब आप देख सकते हैं मैं नेक्स्ट पेज पे आ चुकी हूँ। यहाँ पे मेरा डिटेल्स शो कर रहा है। यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन शो कर रहा है RuPay credit card pay with UPI, हमें इस पे क्लिक करना है। अब हमें शो कर रहा है select bank to add RuPay card, मतलब अब हमें यहाँ पे अपना बैंक सेलेक्ट करना है। आप बैंक्स की पूरी लिस्ट देख सकते हैं। मेरा बैंक है एचडीएफसी, तो मैं HDFC bank select करती हूँ। फाइंडिंग कार्ड शो कर रहा है, एडिंग credit card. अब हमें यहाँ पे शो कर रहा है credit card एडेड, मतलब हमारा RuPay credit card successfully add हो चुका है। अब आप देख सकते हैं Rupay credit card के नीचे वन कार्ड शो कर रहा है, मतलब हमारा एक कार्ड ऐड हो चुका है। मैं इस पर क्लिक करती हूँ। गाइज, अब आप देख सकते हैं upi पेमेंट्स में मेरा HDFC bank RuPay credit card show कर रहा है। तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि आप Rupay credit card को Google Pay app में कैसे ऐड कर सकते हैं। इसी तरीके से आप किसी भी बैंक का Rupay credit card add कर सकते हैं। होपफुली आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। हमें कमेंट करके आप ज़रूर बताना। तो इसी तरीके की और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। Thanks for watching, thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।